चलिए दोस्तों, आज सुनते हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कहानी दो घड़े। चलिए कहानी शुरू करते हैं। एक घड़ा मिट्टी का बना था, दूसरा पीतल का। दोनों नदी के किनारे रखे थे। इसी समय नदी में बाढ़ आ गई। बहाव में दोनों घड़े बहते चले। बहुत समय मिट्टी के घड़े ने अपने को पीतल वाले से काफ़ी फासले पर रखना चाहा। पीतल वाले घड़े ने कहा, तुम डरो नहीं दोस्त, मैं तुम्हें धक्के न लगाऊँगा। मिट्टी वाले ने जवाब दिया, तुम जानबूझकर मुझे धक्के न लगाओगे, सही है, मगर बहाव की वजह से हम दोनों ज़रूर टकरा जाएँगे। अगर ऐसा हुआ तो तुम्हारे बचाने पर भी मैं तुम्हारे धक्कों से न बच सकूँगा और मेरे टुकड़े टुकड़े हो जाएँगे। इसलिए अच्छा है कि हम दोनों अलग अलग ही रहें। तो दोस्तों, ये एक छोटी सी कहानी थी, या फिर कहना चाहिए कि ये एक बहुत ही अनमोल सीख थी जो निराला जी ने लोगों को दी है। जिससे तुम्हारा नुकसान होता है, उससे अलग ही रहना अच्छा है, चाहे फिर वो आपका दोस्त ही क्यों ना हो। तो ये कहानी आप लोगों को कैसी लगी? इस कहानी से आपको सीख क्या मिली ज़रूर बताना। कहानी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे एक लाइक कर देना। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली किसी नई कहानी के साथ।